हे गाइस, स्वागत है आप सभी का the Master Saheb पे। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि ये New Government Polytechnic Patna 13 में ये वैकेंसी आई है, ठीक है। दूसरी चीज़ मैं आपको ये बता दूं कि ये सिर्फ new polytechnic Government Polytechnic Patna में ही नहीं, इसमें जीबी बाढ़ यानी बाढ़ में जो आपका Government Polytechnic है उसके भी सीट्स इसमें ऐड किए गए हैं, ठीक है, उसमें भी वैकेंसी है। दूसरी चीज़ मैं बता दूं कि ये जो है इसके लिए आपको आवेदन Google form से करना है। अब ये फॉर्म आपको कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा, इसकी जानकारी मैं वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को आपको अंत तक देखना है। दूसरी चीज़ कि इसके लिए फॉर्म, Google form का लास्ट डेट क्या होगा, किस डेट तक आप Google form भर सकते हैं। तीसरी चीज़ कि ये जो mcq test है, ये टेस्ट कब होगा, इंटरव्यू कब होगा, और जिन ब्रांचों के लिए मैंने बोला उनमें कौन-कौन से ब्रांच अवेलेबल हैं, उन सब की जानकारी इस पूरे वीडियो में मैं आपको दूंगा। दूसरी चीज़ क्या है कि ये जो एडवर्टीजमेंट है ये कब आया, कैसे आया, ये सारी जानकारी इस वीडियो में जाएगी। दूसरी चीज़ मैं ये बोलना चाहूँगा कि अगर आप इस post के लिए एलिजिबल नहीं हैं तो अपने जानने वालों तक इस post को पहुंचाएं, इस वीडियो को पहुंचाएं, ताकि लोग इसका फ़ायदा निरंतर उठा सकें, ठीक है। और अगर हमारी वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगती है और आपके काम आ रही हैं तो इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ठीक है। और ऑथेंटिसिटी के बारे में जहाँ तक बात है तो मैं ऑथेंटिसिटी ज़रूर से ज़रूर कोशिश करता हूँ कि वीडियो में वो प्रूफ हो जाए कि ये चीज़ ऑथेंटिक है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। देखिए, ये वैकेंसी आई है नवीन राजकीय पॉलिटेक्निक पटना 13 में, ठीक है। अब इसमें बोला जा रहा है कि नवीन राजकीय पॉलिटेक्निक पटना 13 में आवश्यकता अनुसार शैक्षणिक कार्य लेने के लिए निम्नांकित संकाय हेतु ऑनलाइन आवेदन विज्ञापन प्रकाशन तिथि से 7 दिनों के अंदर, ठीक है। अब विज्ञापन प्रकाशन हुआ कब था, तो विज्ञापन प्रकाशन हुआ है 20 अप्रैल 2023 को, ठीक है। ये आप बिहार सरकार का जो पीआरडी डिपार्टमेंट है, पीआरडी बिहार, वहां पे भी आप जाके चेक कर सकते हैं। 20 अप्रैल को इसको पब्लिश किया गया है, तो 20 और 7 27 तारीख यानी 26 तक आप इसको भर सकते हैं। 26 टू 27 अप्रैल तक, 26 से 27 अप्रैल तक आप इसको भर सकते हैं। उसके लिए आपको इसका वेबसाइट दिया हुआ है, मैं उस वेबसाइट पे भी आपको लेकर चलूंगा, वहां पे कैसे इसको भरना है वो सारी जानकारी मैं आपको दिखाऊंगा। आमंत्रित किया आवश्यक आवश्यक शैक्षणिक योग्यता मान्यता नीचे निर्धारित दी गई है। नवीन राजकीय पॉलिटेक्निक 13, राजकीय पॉलिटेक्निक बाढ़ का मेंटर संस्थान है, ये जो बाढ़ है उसका मेंटर संस्थान है। तो आवश्यकता अनुसार चयनित जो अतिथि व्याख्याताओं को राजकीय पॉलिटेक्निक बाढ़ का भी अतिरिक्त कार्य भी करना होगा, जरूरत पड़ेगी तो वहां भी आपको जाकर लेक्चर देना पड़ेगा। अब देखिए इसमें जो अतिथि व्याख्याता है यानी guest lecturer के लिए क्या क्या कौन कौन डिपार्टमेंट, तो सबसे पहला असैनिक है जिसको हम लोग सिविल बोलते हैं, उसमें सीट है। यांत्रिक है, मैकेनिकल में सीट है।
इलेक्ट्रॉनिक्स है, इलेक्ट्रॉनिक्स, तो इलेक्ट्रॉनिक्स यानी ट्रिपल ई या आप ई सी ई दोनों में अप्लाई कर, दोनों अगर हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। चौथा विद्युत अभियंत्रण है, ये इलेक्ट्रिकल है, सॉरी इलेक्ट्रिकल है। पांचवा कंप्यूटर साइंस है, सी एस ई के लिए है। छठा ऑटोमोबाइल है, ठीक है। सातवां फिजिक्स है, आठवां मैथ्स है और नौवां अंग्रेजी है यानी इंग्लिश है। अब इसके लिए जो अतिथि व्याख्याता की शैक्षणिक योग्यता है वो आप जानते हैं कि पॉलिटेक्निक कॉलेज में मिनिमम क्वालिफिकेशन बीटेक होना चाहिए, मैक्सिमम जो भी हो उतना अच्छा है। उसके बाद जो है आपको ऑनलाइन ऑफलाइन क्लास लेने की क्षमता होनी चाहिए और मान ये जो मान्यता है वो बिहार सरकार का जो विज्ञान एवं प्रावैधिकी विभाग है उसके द्वारा निर्धारित किया, किया हुआ जो पैसा है वो आपको मिलेगा। अब इसमें चयन प्रक्रिया क्या होगी, इसको कैसे कर किया चयन किया जाएगा उसके लिए आप समझ लीजिए, ठीक है। चयन प्रक्रिया देखिए कि अभ्यर्थियों का ऑनलाइन या ऑफलाइन के माध्यम से एमसीक्यू टेस्ट और साक्षात्कार यानी इंटरव्यू में शामिल होना होगा। अतिथि व्याख्याता हेतु एमसीक्यू टेस्ट की दिनांक 26/4/2023 है। देखिए 26/4 को बदल के टाइम बढ़ा दिया गया है 29/4/2023। 29/4/2023 को आपका एमसीक्यू टेस्ट होगा। मैं भी दिखाऊंगा कहाँ पे ये डेट दिया गया है, आप वीडियो पे बने रहिए। संपन्न होगी, जिससे संबंधित लिंक, तिथि एवं समय की जानकारी संस्था का वेबसाइट है, इस पर आप जाके देख सकते हैं। नीचे दिए गए Google form Link पर अभ्यर्थी अपना सभी मूल प्रमाण पत्र, अंक पत्र अपलोड करें और साक्षात्कार दिन सभी अभ्यर्थियों को अपने मूल दस्तावेजों के साथ अवस्थित होना अनिवार्य है। आप देखिए जो Google form Link है इस पीडीएफ में दिया गया, लेकिन आप इस पर क्लिक करके नहीं जा सकते हैं, आपको टाइप करना होगा। तो ये जो Google form Link है ये एडवर्टीजमेंट लिंक है, ये सारा लिंक आपको मिलेगा। मैं बताऊंगा कहाँ पे मिलेगा, इसको कहाँ से खोजना है, कहाँ से जाके आप ऑथेंटिक तरीके से अप्लाई करेंगे, आगे मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तीसरा है कि चुने गए अभ्यर्थियों का ऑफलाइन के माध्यम से डेमोन्स्ट्रेशन क्लास द्वारा जांच की जाएगी। चुनने के बाद आपका डेमो भी लिया जाएगा, ठीक है, तब आपको कार्यादेश यहाँ पे लागू किया जाएगा। दूसरा कि इस विज्ञापन में संख्या व राज्य में प्रभावी आरक्षण रोस्टर का पालन किया जाएगा। तो अगर आप बिहार के रहने वाले हैं और ओबीसी, एससी, एसटी या जिस भी कास्ट से बिलोंग करते हैं तो आपको उसका लाभ भी मिलेगा। उसके लिए आपको डॉक्यूमेंट्स तैयार रखने हैं। पांचवा है कि विज्ञापित पद एक वैकल्पिक एवं कार्यकारी व्यवस्था के तहत है, एक टेम्पोररी व्यवस्था है जिसमें अगर कोई नियमित या संविदा पे कोई नियुक्त होते हैं तो आपकी सेवा समाप्त हो जाएगी, ठीक है। इनके विरुद्ध दी जाने वाली कार्रवाई के आधार पर सेवा स्थायीकरण, नियतिकरण आदि का दावा नहीं किया। आप ये दावा नहीं कर सकते कि हमको रेगुलर कर दीजिए या हमको ये कर दीजिए, पूरे तरह का स्थायी है। दूसरा चीज है कि विज्ञापन को बिना सूचना के पर, जो प्रचार है, प्रिंसिपल है, वो बंद, मतलब निरस्त कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं, जिसके लिए कोई आप दावा नहीं कर सकते हैं। ने आखिरी चीज बताई गई कि जो इंटरव्यू देने के लिए आप जा रहे हैं उसके लिए आपको कोई खर्चा वर्चा नहीं दिया जाएगा।
अब चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है आपका क्या कि संस्था का वेबसाइट है, ठीक है, संस्था का ईमेल आईडी ये दिया हुआ है और आवेदन पत्र और दस्तावेज जमा करने का Google form Link ये है। इसको आप टाइप करके मोबाइल में डायरेक्ट फॉर्म पे जा सकते हैं या मैं जो तरीका बता रहा हूँ उस तरीका से भी आप फॉर्म पे जा सकते हैं, ठीक है। आवेदक नियमित रूप से संस्था के वेबसाइट पर अपने ईमेल आईडी का अवलोकन करते रहेंगे, देखते रहेंगे और अपना ईमेल आईडी पर किसी भी स्थिति में दोबारा एमसीक्यू टेस्ट या इंटरव्यू आपका नहीं लिया जाएगा, इसके लिए अभ्यर्थी खुद जिम्मेदार होंगे। ये इसका स्टेट बिहार का है, जहां पे आप ये देख सकते हैं कि 20 अप्रैल को क्या है इसको पब्लिश किया गया था। उस हिसाब से 27 तारीख तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं प्रिंसिपल साहब का जो लेटर है, तो ये प्रिंसिपल वो सारा कुछ वैसे ही है। अब देखिए, अब देखिए कि प्रिंसिपल साहब का जो लेटर है वो ये लेटर देखिए, यहाँ पे उनका साइन भी किया हुआ है, ये ऑथेंटिसिटी मैंने आपको दिखा दिया। दूसरी चीज क्या है कि ये फॉर्म Link कहाँ से मिलेगा, कहाँ है, तो फॉर्म ढूंढने का दो तरीका है। पहला कि मैं आपको अभी वेबसाइट पे ले चलता हूँ, वहां से आप देख लेंगे। दूसरा कि आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो वहां आपको डायरेक्ट लिंक मिलेगा। तो पहले तरीके पे चलते ये देखिए, ये न्यू गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज का पटना 13 का वेबसाइट है। यहाँ पे ये जो आप देख रहे हैं लेटेस्ट न्यूज एंड अपडेट, यहाँ पे आपको दिखेगा गेस्ट फैकल्टी रिक्वायरमेंट 19 अप्रैल 2023 को यहाँ पे अपलोड किया गया है, ठीक है। जब उस पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह का आपका पेज खुलेगा। यहाँ पे देखिए कि एमसीक्यू टेस्ट का डेट 19/4/2023 किया गया, जो मैंने बताया एडवर्टीजमेंट में 26 था, लेकिन अब उसको 29 तारीख कर दिया गया है। रिक्रूटमेंट नोटिस आप डाउनलोड करना चाहते हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे हो जाएगा। यहाँ पे गूगल फॉर्म है, तो गूगल फॉर्म जैसे ही आप ये देखिए रिक्रूटमेंट नोटिस आ गया आपका, जो भी मैंने आपको बताया उससे आप कर सकते हैं। दूसरा क्या है कि अगर आप इसका गूगल फॉर्म Link देखेंगे तो गूगल फॉर्म Link भी आपको मिलेगा। गूगल फॉर्म Link कुछ इस तरीके का होगा, ठीक है। तो ये जो गूगल फॉर्म Link है देख लीजिए, यहाँ पे इस तरीके का गूगल फॉर्म है। इसमें आपको सारा कुछ फिल करना है और फिल करने के बाद, ठीक है, फिल करने के बाद जब आप इसको सबमिट करेंगे तो ये आपका सबमिट हो जाएगा, ठीक है। बाकी जानकारी के लिए आप उसका वेबसाइट पे आप जा सकते हैं। तो ये सारी बात हो गई गूगल फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है। नहीं तो आप इस वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें नीचे जाएंगे, वहां पे आपको लिंक है, डायरेक्ट क्लिक करेंगे, आपका गूगल फॉर्म ओपन हो जाएगा, आपको एडवर्टीजमेंट डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो वहां से भी आप इसको कर सकते हैं। दूसरी चीज इंपॉर्टेंट है कि जितना जल्दी हो आप इसको अप्लाई कर लीजिए। और आपका जो एमसीक्यू टेस्ट है वो 29/4/2023 को है, इस बात को भी याद रखिएगा। और 27 से पहले आप कोशिश कीजिए कि इसको आप अप्लाई कर लें, ठीक है, क्योंकि उसके बाद आपका वो फॉर्म Link खुद ब खुद बंद कर दिया जाएगा संस्था की तरफ से। बाकी किसी भी जानकारी के लिए संस्था के वेबसाइट पे उसका नंबर दिया हुआ है, आप वहां पे कॉल करके संपर्क कर सकते हैं, उसको समझ सकते हैं। बाकी की वीडियो इसी तरह की नोटिफिकेशंस के लिए और वैकेंसी के लिए आप इस चैनल पे बने रहिए और जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए। Thank you very much.